नमश्कार दोस्तो, वेलकम तो हंगरी स्पिरिट्स चैनल हमारे कुछ वीडियो पे हमारे कुछ मित्रों ने काफी सारे इल्जामात लगाए उनने का के हम जो है रेश्यम की तरफ दरी करते हैं हम रेश्यम के लिए वायस हैं और एक ने तो ये भी लिगा कि आप अपने चैनल का नाम हंगरी स्पिरिट्स से बदलके रेश्यम का जैनल लख लो दोस्तो ऐसा कुछ भी नहीं है पहली बात तो ये है कि हम सर्फ आपकी बात करते हैं जो आप हमें वीडियो बेजते हो ये सिर्फ बात है कि रेश्यम की वीडियो कईवाद रेश्यम की अबेजते हैं हां दोस्तों दूसरी बाद यह कि आपने देखा होगा कि कमेंट्स के वीडियो में हमने आज चक मेगा को नंबर बन पे रखा है क्योंकि कमेंट्स के हिजाब से वह नंबर बन पे हैं लेकिन आज मैं बात जो करूंगा आज मैं करूंगा कि घर में उसमें हमारा परसनल कुछ जो भी, as it as, डिक्टो, जो घर में कुछ बंदे, कुछ कंटेस्ट आए, पुराने कंटेस्ट उन्हों ने क्या कहा, क्या क्या कहा, तो उसके बारे में आप तर जवाब दीजिए, कि उन्हों ने ऐसा बहुत क्यों कहा, क्योंकि एक कंटेस्ट जो घर से घया है, उसका कुछ experience भी है घर के बारे में, और फिर बाहर जाके, वो वो एंगल से बिग बॉस को, episodes को देखता है, तो उन्हों में से सबसे पहले तो आई आरती, तो आरती ने आके, ये कहा कि रेशम लॉयल है, हाँ रेशम से कुछ गलतियां हुई है, लेकिन उन्होंने वो गलतियों को सुधा दूसरी बात उन्होंने मेगा को कही, कि मेखा, तू महाराश्टर के जान है, ये बात तो है, कि पूरे महाराश्टर से मेगा के लिए बरबर के कमेंट्स आते हैं, ये सही बात है, तो उन्होंने साथ में ये भी कहा, कि तू कप्टेंसी की भूख छोड़ दे, तू कहीं नह जाने वाली और सही मेखा और पुष्कर आप लोग बैक बिचिंग बंद करो यह आपने देखा होगा और दूसरा बंदा वो भी ऐसा ही कुछ बोला अरिर्थाटे तो उन्होंने आके तो फाइनल यह बता दिया कि घर के फाइनल यह सदस्या है वो है रेशं मेखा और पुष् यानि के सही का नाम नहीं लिया वो भी निकाल दे फाइनल तीन में आप क्या कहते हो आप वीडियो के नीजे कमेंट कीजिए और जो जैसे मैंने कहा है आप अपनी वीडियो भी बना के भेज चकते हैं धन्यवाद दोस्तों की बोचिंग हंगरी स्क्विरिट्स चैनल